सीता फल का स्वाद आखिर को नहीं लेना चाहता इसकी मिठास और स्वाद इतना बढ़िया है कि सीजन में इस फल को हर कोई स्वाद चकना चाहता है यह फल जितना मीठा है उतना ही स्वादिश्ट और पोस्टिक भी है कांकेर जीले में इस फल की ना सिर्फ प्राकृतिक रूप से खुब पैदावार हो रही है हर साल उतपादन एवं विपनन भी बढ़ रहा है कांकेर के सीता फल की अपनी अलग विशेशता होने की वज़े से ही अन्य स्थानों से भी इस फल की डिमाड आ रही है स्थान्य प्रशासन द्वारा सीता फल को ना सिर्फ विशेश रूप से ब्रांडिंग पैकेजिंग एवं मार्केटिंग में सहयोग कर इससे जुड़ी महिला वस्वम सहयता समुहू को लाप पहुचाने का काम किया जा रहा है उन्हें आत्म निर्बर बनाने का आवसर भी दिया जा रहा है इसी का परिनाम है कि इस वर्ष सीता फल का ग्रेजिंग और संग्रहन करने वाली स्वयम सहयता की महिलाओं एवं इससे जुड़े पुरुषों को लगबग 25 लाख रुपे तक की आमदनी होने की उमीद है प्रशासन द्वारा कांकेर वैली फैश्र सीता फल के रूप में अलग अलग ग्रेजिंग कर 200 टन विपनन का लक्षे रखा गया है वैसे तो सीता फल का उत्पादन अन्य जीलों में भी होता है लेकिन कांकाईर जीले का यह सीता फल राज्ये में परसीद है यहाँ प्राक्रितिक रूप से उत्पादि सीता फल के 3,19,000 पोदे हैं जिससे प्रतिवर्ष अक्तूबर से नवंबर महा तक 6,000 टन सीता फल का उत्पादन होता है यहाँ के सीता फल के पोदे में किसी भी परकार के राइसेनिक खाद या किट नाशक का परियोग नहीं किया जाता है यह पूरी तरह से जैविक होता है शासन की पहल पर वन विभाग द्वारा स्वयम सहायता समहू की महिलाओं को पैकेजिंग और वाहन की सुईधा प्रदान की गई है एक अलग मिठास के लिए इस सीता फल का स्वाद अन्य राज्यों के लोगों को भी पहुँचाया जाता है यही वज़य है कि कुछ बड़े विवसाई इस कोलकाता तक विक्रिय के लिए ले जाना चाते हैं उम्मीद के जा रही है कि पिछले वर्ष की तुन्ना में स्वर्शीता फल का दुगना विवसाई महिला स्वयम सहता समहू के माधिन से किया जाएगा यहां संग्रेन एवम ग्रेडिंग से जुड़े लोगों के अलावा कांकेर के लोगों की भी खुशी है कि परशासन के इस पहल से स्थानिय लोगों को लाप मिलने के साथ उनके जीले के सीता फल की पहचान लगातार बढ़ती जा रही है अगराना एंड जोती गार्डन अजे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घन्ने वाल